इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे। तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी इंडिया गठबंधन और राहुल गांधी के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत। दरअसल दोस्तों पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, लोकतंत्र की हत्या करने पर उतारू है बीजेपी, अखिलेश यादव बोले घोसी में वह चुनाव हार रही है इसलिए सपा पर लगा रही है झूठे आरोप। और वहीं यहां पर समाजवादी पार्टी ने फर्जी मतदान का भी आरोप लगा दिया है भाजपा पर और कहा है कि लगातार यहां पर वोटिंग के दौरान सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग किया जा रहा है। खबर बताते चलें, घोसी उपचुनाव के लिए वोटिंग लगातार जारी है और इन सब के बीच में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बीजेपी पर पलटवार करते हुए कहा है कि बीजेपी को हार का डर सता रहा है। अखिलेश यादव ने कहा है कि बीजेपी लोकतंत्र की हत्या करने पर उतारू है, सत्ता के अहंकार में यह जनता के अधिकारों को छीन रही है, पूरा देश इनके तानाशाही व्यवहार को देख रहा है। घोसी में वह चुनाव हार रही है इसलिए यहां पर लगातार झूठ फैला रही है भाजपा। इसके साथ ही उन्होंने यहां पर आरोप लगाया है कि पुलिस प्रशासन के द्वारा मतदाताओं को डराया और धमकाया जा रहा है, इस पर चुनाव आयोग भी कोई कार्रवाई नहीं कर रहा है। ये यहां पर अखिलेश यादव वोटिंग के दौरान जबरदस्त तरीके से भड़के हैं दोस्तों। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री की बहन अपनी पार्टी का कांग्रेस में विलय कर सकती हैं, सोनिया गांधी राहुल गांधी से मुलाकात की संभावना। खबर बताते चलें, आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री वाई एस राजशेखर रेड्डी की बेटी वाई एस शर्मिला कांग्रेस में शामिल हो सकती हैं और जल्द ही वाईएसआर तेलंगाना पार्टी का इसमें विलय भी कर सकती हैं। सूत्रों के अनुसार यह बड़ी जानकारी सामने निकल के आई है और वे अब यहां पर कांग्रेस की 17 सितंबर को होने वाली महारैली में भी मौजूद रह सकती हैं और जल्द ही सोनिया गांधी और राहुल गांधी से भी मुलाकात कर सकती हैं। कांग्रेस पार्टी में शामिल होकर के अपनी पार्टी का कांग्रेस में विलय कर सकती हैं। ये यहाँ पर खबर सामने निकल के आई है। देख सकते हैं कि आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी की बहन शर्मिला अब यहाँ पर कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर सकती हैं। इस समय की सबसे लेटेस्ट अपडेट थी दोस्तों। एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। अडानी हिंडनबर्ग मामले पर 15 सितंबर को होगी सुनवाई, सुप्रीम कोर्ट सेबी की ताजा स्टेटस रिपोर्ट पर करेगा विचार। खबर बताते चलें, सुप्रीम कोर्ट अडानी हिंडनबर्ग मामले में सेबी के द्वारा दायर ताजा स्टेटस रिपोर्ट पर 15 सितंबर को विचार करेगा। सुप्रीम कोर्ट की आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध विवरण के अनुसार CJI डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ के समक्ष 15 सितंबर को मामले पर सुनवाई की संभावना है। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। बंगाल विधानसभा में राज्यपाल के खिलाफ प्रस्ताव ला सकती है टीएमसी, ममता बनर्जी का आरोप परिवार का हो रहा है राजनीतिक उत्पीड़न। खबर बताते चलें आप लोगों को, पश्चिम बंगाल में गवर्नर हाउस और राज्य सरकार के बीच में खींचतान के चरम पर पहुंचने के बाद सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस विस्तारित मानसून सत्र के आखिरी दिन पश्चिम बंगाल विधानसभा में राज्यपाल सीवी आनंद बोस के कामकाज के खिलाफ एक विशेष प्रस्ताव लाने पर विचार कर रही है। इसके साथ ही यहां पर ममता बनर्जी की तरफ से कहना है कि लगातार यहां पर केंद्रीय एजेंसियों के द्वारा उनके परिवार को परेशान करवाया जा रहा है और ये सब कुछ एक सोची समझी साजिश है। ये यहां पर दोस्तों देख सकते हैं कि ममता बनर्जी और राज्यपाल एक बार फिर से आमने सामने हैं और ममता बनर्जी यहां पर राज्यपाल के खिलाफ विधानसभा में प्रस्ताव ला सकती हैं। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर बताते चलें, इंडिया गठबंधन की लोकप्रियता बढ़ता देख यहां पर मचा है हड़कंप बीजेपी से लेकर आरएसएस तक में। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव से पहले महाराष्ट्र के पुणे में होगी आरएसएस की बड़ी बैठक। बीजेपी सहित संघ ने यहां पर 36 संगठनों को बुला लिया है मीटिंग के लिए। खबर बताते चलें आप लोगों को, लगातार देश के अंदर इंडिया गठबंधन की लोकप्रियता बढ़ती ही जा रही है, जिसके कारण बीजेपी और आरएसएस की नींद उड़ चुकी है और उनको यहां पर लग रहा है कि अब 24 के चुनाव में मोदी मैजिक तो काम करने वाला नहीं है, इसलिए यहां पर कोई अन्य रास्ता निकाला जाए जिस पर चुनाव लड़ा जा सके। इसी को लेकर के आरएसएस ने यहां पर एक बड़ी बैठक बुलाई है। बताते चलें, 14 सितंबर से यह बैठक शुरू होगी, 16 सितंबर तक यह बैठक चलेगी। यहाँ पर 3 दिनों की बैठक होगी। ये यहाँ पर खबर सामने निकल के आई है दोस्तों। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। इंडिया गठबंधन ने बदली है अपनी रणनीति। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले भोपाल में फिर जुटेंगे विपक्षी गठबंधन इंडिया के नेता। जी हां दोस्तों, इससे पहले जानकारी सामने निकल के आई कि मुंबई मीटिंग के बाद अगली मीटिंग दिल्ली में हो सकती है, लेकिन अब यहां पर कुछ बदलाव होता हुआ नजर आ रहा है। सूत्रों के अनुसार बड़ी खबर आई है, इंडिया की अगली बैठक मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में हो सकती है। यह बैठक संसद के विशेष सत्र के बाद में होगी। हालांकि इस बैठक की तिथि अभी निर्धारित नहीं हुई है। सूत्रों के अनुसार भोपाल में बैठक के साथ ही विपक्षी नेताओं की एक महाजनसभा भी आयोजित की जा सकती है। ये यहाँ पर इंडिया गठबंधन को लेकर के खबर आई है। अगर आप लोग भी इंडिया गठबंधन के समर्थन में हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों। एक और बड़ी खबर बताते चलें, कांग्रेस की 16 सदस्यीय चुनाव समिति का किया गया है ऐलान। खड़गे, सोनिया गांधी, राहुल गांधी समेत कई दिग्गज नेता यहां पर शामिल किए गए हैं। समिति में अगले साल लोकसभा चुनाव और उससे पहले कई राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष ने चुनाव समिति का गठन किया है। इसमें मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी समेत 16 चेहरों को जगह दी गई है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। इंडिया से पूरी तरह घबरा गई है मोदी सरकार, कांग्रेस बोली वन नेशन वन इलेक्शन संवैधानिक संशोधन के बाद ही संभव। खबर बताते चलें, एक देश एक चुनाव का मुद्दा एक बड़े विवाद में बदल गया है। वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर के एक बार फिर कांग्रेस ने ऐतराज जताया है और मोदी सरकार पर पलटवार किया है। कांग्रेस ने कहा है कि वन नेशन वन इलेक्शन केवल संवैधानिक संशोधन के बाद ही संभव हो सकता है। कांग्रेस ने कहा है कि वन नेशन वन इलेक्शन के लिए आठ सदस्यीय पैनल का गठन यह दर्शाता है कि इंडिया की सफल बैठकों के कारण भाजपा पूरी तरह से घबरा गई है। पूरे मामले पर यहां पर जयराम रमेश ने कहा है कि संविधान में संशोधन के बिना एक देश एक चुनाव असंभव है। संवैधानिक संशोधन की जरूरत है और इसके लिए आम सहमति बनानी होगी, तभी ये लागू हो सकता है। ये यहाँ पर कांग्रेस पार्टी की तरफ से बयान सामने निकल के आया है। एनडीए यहाँ पर पूरी तरह से डरा हुआ नजर आ रहा है इंडिया गठबंधन से। आप लोग इससे सहमत हैं या नहीं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में हाँ या ना में जरूर लिखिएगा। एक और अपडेट आ रही है, बताते चलें। मल्लिकार्जुन खड़गे ने संसद के विशेष सत्र से पहले 5 सितंबर यानी कि आज इंडिया गठबंधन के नेताओं की बड़ी बैठक बुलाई है। मोदी सरकार के द्वारा चौंकाने के अंदाज में बुलाए गए संसद के विशेष सत्र से ठीक पहले विपक्षी गठबंधन इंडिया और कांग्रेस ने रणनीति पर चर्चा के लिए एक बड़ी बैठक बुलाई है। विपक्षी गठबंधन इंडिया के फ्लोर नेता आज कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के आधिकारिक आवास पर मिलेंगे। बैठक खड़गे ने बुलाई है और उधर कांग्रेस संसदीय दल की नेता सोनिया गांधी ने भी आज पार्टी के संसदीय रणनीति समूह की बड़ी बैठक बुलाई है। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।